हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस नए वीडियो में आज हम बात करेंगे कि उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के तरफ से बड़ी भर्ती को जारी कर दिया गया है। आप तो जान चुके होंगे कि बंदी रक्षक का मतलब होता है जेल वार्डर, जो अंग्रेज अंग्रेज में हम बोलते हैं जेल वार्डर, उसका मतलब होता है बंदी रक्षक का आपको पोस्ट देखने के लिए मिल जाएगा। और इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि इसको कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, एज सैलरी सिलेबस क्या रहेगा। पूरे इस वीडियो में मैं आज आपको पूरी जानकारी दूंगा और पूरी जानकारी पाने के लिए आपको वीडियो को पूरा आखिर तक देखना होगा, इसलिए बिना कोई देरी किए वीडियो को शुरू करता हूं। और शुरू करने से पहले मैं आपको बोल देना चाहता हूं, अगर आपको इसका ऑफिशियल PDF भी चाहिए तो इधर मैं आपको दिखाया हूं, इसका ऑफिशियल PDF भी जाके आप वीडियो के नीचे लिंक भी दे दिया हूँ, आप जाके डाउनलोड भी कर सकते हो। इधर आपको मैं बोल देता हूँ जो पोस्ट निकला है आपको देख सकते हो, पोस्ट नेम आपको जेल वार्डर मतलब बंदी रखे का पोस्ट देखने के लिए मिलेगा। और सीट के बारे में मैं आपको बात करूंगा तो इधर देख सकते हो दो सौ अड़तीस आपको सीट देखने के लिए मिल जाएगा ऑल इंडिया से, जिधर आपको बोथ मेल एंड फीमेल दोनों इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। अगर आप फीमेल भी हो तो आपके हाथ में एक चांस भी है, अप्लाई कर लो। अब हम बात करते हैं कि सैलरी, सैलरी के बात में आप बात करता हूँ, सैलरी आपको कितना मिलेगा। आपको पहले पहले आपको फास्ट सैलरी पहले क्या देखने के लिए मिला, इक्कीस हज़ार सात सौ से शुरू होके आपका लेवल थ्री का पेमेंट मतलब आपको लास्ट आपका सैलरी कितना होगा, उनहत्तर हज़ार सौ तक आपका सैलरी जाएगा। अब हम बात करते हैं कि अप्लाई कब से आपका अप्लाई शुरू होता है, ये आपको जान लेना होगा, क्योंकि अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको डेट भी जान लेना जरूरी है। इधर देख सकते हो पंद्रह नवंबर दो हज़ार बाईस से शुरू होकर इसका आखिरी डेट ऑफ अप्लाई पाँच दिसंबर दो हज़ार बाईस तक अप्लाई कर सकते हो। इसलिए जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी भी आप अप्लाई कर लो, क्योंकि लेट होने के कारण सर्वर डाउन या सर्वर सर्वर के प्रॉब्लम के वजह से बहुत सारे कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर पाते हैं। अब हम बात करते हैं कि ज़्यादातर लोगों का मतलब ज़्यादातर बंदों का प्रॉब्लम रहता है कि आपका एज कितना होगा इस अप्लाई करने के लिए। अगर आपका मिनिमम एज इक्कीस साल से शुरू होकर मैक्सिमम एज आपका पैंतीस साल तक है, आप अप्लाई कर सकते हो। और जैसे सारे गवर्नमेंट जॉब में आपको एज रिलैक्सेशन मिलता है, इस जॉब में भी आपको अगर आप ओबीसी हो तो आपको तीन साल का छूट मिल जाएगा, और अगर आप एससी या एसटी हो तो आपको पाँच साल का छूट मिल जाएगा। इधर आपको अच्छा चांस मिल रहा है एससी एसटी और ओबीसी के लिए, और इधर अप्लाई भी कर सकते हो। और आपका एज कब से आपका फुल हो जाना चाहिए, एक जुलाई दो हज़ार बाईस के अंदर आपका मिनिमम एज इक्कीस या मैक्सिमम एज पैंतीस आपका हो जाना जरूरी है। अब मैं आपको बेसिक डिटेल जो बता दिया, लेकिन मैं आपको बताऊंगा बताऊंगा कि सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, ठीक है। आपको ध्यान से सुनना होगा सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। पहले आपका फिजिकल एलिजिबिलिटी क्या होना चाहिए आपको पता होना चाहिए ना, मैं आपको बता देता हूँ। पहले आपका फिजिकल एलिजिबिलिटी, और दूसरा बात मैं आपको बताऊंगा कि पीईटी मतलब फिजिकल एफिशिएंसी आपका टेस्ट आपका क्या करा दिया जाएगा। आपका फिजिकल एलिजिबिलिटी में आपको पहले मैं बता देता हूँ, पहले से बताया भी था कि बोथ मेल एंड फीमेल दोनों ही पुरुष और नारी दोनों इस जॉब को अप्लाई कर सकते हो। अगर आप मेल कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हो तो आपका हाइट कितना होना चाहिए, एक सौ पैंसठ सेम का आपका हाइट होना जरूरी है। आपका चेस्ट में भी आपको देख सकते हो बता दिया गया है, आपका 78 पॉइंट आपका चेस्ट होना जरूरी है। और जब आपको फुलाओ बुला, मतलब जो उधर ऑफिसर रहेगा आपको बोलेगा आपका चेस्ट को फुलाओ, तो आपका 5 सेंटीमीटर का आपका चेस्ट फुला पाने का भी आपका कैपेसिटी होना जरूरी है। और वेट के बारे में आपको बता देता हूँ, ध्यान से सुनिए। आपका वेट पंचावन मतलब फुट 55 केजी का आपका वेट होना जरूरी है। अगर इससे कम है तो आपको कट कर मतलब आपको निकाल दिया जाएगा। अगर आपका वेट नहीं है तो खा पी के अच्छे से तंदुरुस्त होकर आपका वेट भी बढ़ा सकते हो। ऐसा नहीं कि वेट पूरा बढ़ा का आपको मोटा हो जाना है तो इधर आपको रनिंग में प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाएगा ना, इसलिए आपको ज़्यादा मोटा नहीं कि ज़्यादा पतला नहीं, आपको मिनिमम एज आपका 60 या 55 आप 55 के बीच आपका वेट भी होना जरूरी है। अब मैं बात करूंगा कि फीमेल, फीमेल कैंडिडेट आप अच्छे से सुन लो। अगर आपका हाइट एक सौ बावन सेम है तो आप अप्लाई जरूर कर सकते हो। मेरे को लगता है एक सौ बावन सेम में आपका हाइट में किसको प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगा। अब मैं बात करूंगा आपका वेट कितना होना चाहिए। अगर आपका वेट 45 केजी है तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका वेट भी नहीं है तो जैसे मैं मेल के लिए बोला ऐसे आपका होना चाहिए। अगर आपका ज़्यादा हो जाता है तो आपको प्रॉब्लम मिलेगा, या कम होने से भी आपको प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाएगा। और पोस्ट के बारे में आपको बता दिया था, जो पहले मैं आपको बताया था ना टोटल पोस्ट 238 पोस्ट। अब मैं बताऊंगा कि कौन से कैटेगरी को कितना पोस्ट दिया गया है। इधर देख सकते हो पोस्ट के बारे में बता दिया है कि फॉर मेल के लिए मैं आपको बता देता हूँ, अनरिजर्व्ड के लिए मतलब यूआर के लिए 113 पोस्ट, ईडब्ल्यूएस से आपको 22 पोस्ट, ओबीसी के लिए आपको 30 पोस्ट, एससी या एसटी एससी हो तो आपको 41 पोस्ट और एसटी के लिए आपको 8 पोस्ट मिल जाएगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि फीमेल, फीमेल वार्डर मतलब फीमेल बंदी रक्षक के लिए आपको टोटल you are unreserved अगर आप कैटेगरी से हो तो आपको सबसे ज़्यादा पोस्ट इधर 12 पोस्ट, और ईडब्ल्यूएस से आपको सिर्फ 2 पोस्ट, और ओबीसी के लिए 4, एससी के लिए आपको 5 और एसटी हो तो आपको ए पोस्ट मिल जाएगा। ठीक है, मैं इस पीडीएफ में जो टेबल करके आपको अच्छे से बता दिया है, आपको समझने आने लायक मैं बता देता हूँ। अब हम बात करते हैं आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। ध्यान से सुनिए, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन में अगर आप सिर्फ ट्वेल्थ पास आउट हो चुके होंगे, हाँ अगर आप सिर्फ ट्वेल्थ पास आउट हो चुके होंगे तो आप इस जॉब में एलिजिबल हो, और बाकी के स्टेज में आपको बताऊंगा। लेकिन अगर आप सिर्फ ट्वेल्थ पास आउट हो चुके होंगे तो आप अप्लाई कर सकते हो। और इधर आपको इंपॉर्टेंट में मैं आपको बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट में आपका हिंदी नॉलेज होना जरूरी है। आपको हिंदी अच्छे से बोल पाना भी आना चाहिए, आप अच्छे से लिख पाना भी आना चाहिए, और इधर आपको अच्छे से बोलना और आपका कम्युनिकेशन स्किल भी आपका हिंदी में अच्छा होना जरूरी है। अगर आपके पास है नहीं तो आप अप्लाई करने से पहले आपको प्रिपरेशन भी आपका होना जरूरी है।
आपका हिंदी नॉलेज नहीं है तो आप अच्छे से नॉलेज गेन भी कर लो। प्रेफरेंस के बारे में अब हम बात करते हैं। प्रेफरेंस अगर आप एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तो आप अप्लाई कर लो, क्योंकि एनसीसी बी सर्टिफिकेट में आपको कुछ बोनस मार्क या कुछ आपको फायदेमंद चीज़ आपको जरूर देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि इधर सर्टिफिकेट मांगा है तो उधर आपको कुछ फायदा ही होगा ना। एनसीसी बी सर्टिफिकेट का बहुत महत्वपूर्ण चीज़ रहता है। अब हम बात करते हैं कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट मतलब पीईटी, आपको ध्यान से सुन लो। पीईटी में अगर आपका 50 मार्क लाते हो तो इधर आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन करने के लिए आपको 50 मार्क लाना जरूरी है। अगर आप 50 मार्क से कम लाते हो तो आउट ऑफ 100 से आप नहीं अप्लाई कर सकते हो, इसके लिए आपको ध्यान से रखना होगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ 50 मार्क लाओ, 50 मार्क लाने से आपका क्वालिफाई हो जाएगा, लेकिन आपका मेरिट लिस्ट में नाम आने में आपको थोड़ा प्रॉब्लम मिलेगा। इसलिए अगर आपको मेरिट लिस्ट में भी नाम चाहिए तो आपको 70 या 80 या 85 अगर आप ये मार्क रखोगे तो आपको मेरिट लिस्ट में ज़रूर आपका नाम बन जाएगा। अब हम जानेंगे कि जो आपको फिजिकल पीईटी में आपको क्या करा जाएगा। पहले पड़ाव में आपको cricket ball throw, cricket ball throw को आपको थ्रो करना पड़ेगा, जिधर आपका मैक्सिमम मार्क 20 दिया गया है। आपको अगर आप 50 मीटर मतलब जो क्रिकेट बॉल थ्रो का अगर आप 50 मीटर थ्रो करते हो तो आपको 10 मार्क मिलेगा। अगर आप 50 से ज़्यादा, थोड़ा ज़्यादा 55 मीटर आपको अगर आप थ्रो कर पाते हो तो आपको 12 मार्क मिलेगा। अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो आप अब से ट्रेनिंग शुरू कर लो, क्योंकि आपके पास कम दिन है। इधर अगर आप अब से ट्रेनिंग करोगे तो आपको इधर फिजिकल में आपको कोई प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर आप 60 मतलब थोड़ा ज़्यादा इधर देख सको, एक चीज़ को गौर करो, जितना आपका मीटर आपका जितना बढ़ते जाएगा उसके हिसाब से आपका मार्क भी बढ़ता जाएगा, ठीक है। अगर आप 65 या 70 करते हो तो आपका, अगर आपका मैक्सिमम 70 में अगर आप थ्रो कर पाते हो तो आपको 20 मार्क लाएगा। ये आपके हाथ में है, ये जो मार्क 20 मार्क आपके हाथ में, आप जिस जितना आप अच्छे से प्रयोग करोगे, जितना आप अच्छे से चेष्टा करोगे, आपको मार्क मिल जाएगा। इसलिए आपका बेस्ट, हमेशा बेस्ट देने के लिए आप ट्राई करो। अब हम बात करें कि लॉन्ग जंप, लॉन्ग जंप में भी आपको सही इधर सेम 20 मार्क मिल जाएगा। 20 मार्क अगर आप 13 फीट अगर आप लॉन्ग जंप कर पाते हो तो आपको 10 मार्क मिलेगा। और अगर आप थोड़ा ज़्यादा 14 फीट, 14 फीट को अगर आप लॉन्ग जंप कर पाते हो तो आपको 12 मार्क। इधर आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा लॉन्ग जंप में, क्योंकि लॉन्ग जंप आपका थोड़ा मुश्किल रहता है। अगर आप 15 फीट आपको पूरा 20 मार्क चाहिए तो 15 फीट या 15 फीट से ज़्यादा करो तो आपको 20 मार्क मिल जाएगा। 20 मार्क नहीं, नहीं तो 18 या 19 मार्क आपको जरूर मिल जाएगा। आप जितना हो सके उतना ज़्यादा मार्क लाने के लिए ट्राई करो, क्योंकि अगर इधर मार्क अच्छा लाओगे तो आपका मेरिट लिस्ट में आपका नाम जरूर आएगा। और दो सौ तिरासी या दो सौ अड़तीस जो सीट है आपका नाम एक नाम में लिख दिया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि फीमेल, फीमेल में आप इधर देख सकते हो पुलअप, आपका पुलअप होगा, जिधर आपको पुलअप में 20 मार्क, आपका मैक्सिमम मार्क बीस है, बीस है, ठीक है। अगर आप पाँच पुलअप मार पाओगे तो आपको दस मार्क मिलेगा। इसलिए आपको थोड़ा तो मेहनत करना पड़ेगा ना, अच्छा मार्क लाने के लिए अच्छा मेहनत भी करना पड़ेगा। अगर आप सात पुलअप को मार पाओगे तो आपका बारह मार्क मिलेगा। अगर आप थोड़ा ज़्यादा मेहनत करके आठ पुलअप मार पाओगे तो आपको चौदह मिलेगा और आठ दस ऐसा बढ़ता जाएगा। अगर आप दस मार पाओगे तो आपको सोलह मार्क मिलेगा, ठीक है। अब मैं बताऊंगा जो ये ओनली फीमेल के लिए है। अगर आप थोड़ा नीचे आ गया देख सकते हो, ओनली फीमेल के जो सिटअप, सिटअप का है जब आपको मैक्सिमम दस मार्क मिल जाएगा। अगर आप पचास, पचास, पचास सिटअप मार लेते हो विद इन दो, दो मिनट का, अगर आप पचास सिटअप मार पाओगे तो आपको चार मार्क मिलेगा। और अगर आप सिक्सटी फाइव सिटअप मार पाओगे वो भी दो मिनट के अंदर तो आपको छः मार्क मिल जाएगा, ठीक है। मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ आपके समझने लायक। अब हम बात करते हैं कि पुशअप, पुशअप में भी आपको सेम दस मार्क मिलेगा। अगर आप पच्चीस पुशअप मार पाओगे विद इन चार मिनट, चार मिनट के अंदर पच्चीस पुशअप, अगर आप पच्चीस पुशअप मार पाओगे तो आपको चार मार्क मिलेगा। और अगर आप पैंतीस पुशअप विथ चार मिनट के अंदर, देखो तो आपका लेवल भी थोड़ा टफ होते जा रहा है, आपको थोड़ा मेहनत भी करना पड़ेगा आपको। अगर आप पैंतीस पुशअप मार पाओगे तो आपको छः मार्क मिल जाएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे रनिंग। रनिंग में आपको अच्छे से ध्यान से सुनना होगा। अगर आप रनिंग में आपको थोड़ा लूज कर जाओगे तो आपको मार्क भी कम आपका हो जाएगा। इसलिए अगर आप फीमेल हो तो आपको दो किलोमीटर का आपका रनिंग होगा जिधर आपको पचास मार्क दिया जाएगा। और अगर आप मेल के लिए बात करेंगे तो रनिंग में अगर आप तीन किलो मेल के लिए आपको थोड़ा आपका रनिंग मतलब टाइम दूरी बढ़ा दिया गया है आपका, आपको तीन किलोमीटर का रनिंग करना पड़ेगा जिधर आपको बीस मार्क मिलेगा। अगर आप जितना टाइम आपका कम होगा रनिंग का, जितना टाइम होगा इधर आपको मार्क ज़्यादा मिलेगा। अगर आप बीस मिनट के अंदर तीन किलोमीटर को क्लियर करते हो तो आपको दस मार्क मिलेगा। और अगर आप थोड़ा टाइम आपका कम जाएगा, मतलब अठारह मिनट के अंदर क्लियर कर पाओगे तो आपको बारह मार्क मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि नीचे आने के बाद इधर देख सकते हो, अगर आप सोलह मिनट के अंदर तीन किलोमीटर का अगर आप क्लियर कर पाते हो तो आपको चौदह मार्क मिल जाएगा। और आपका तो फिजिकल एफिशिएंसी अगर आप अच्छे से करते हो तो आपका क्लियर हो जाएगा। लेकिन रिटर्न राउंड में आपको थोड़ा और मेहनत करना पड़ेगा भाई। आपको रिटर्न राउंड को क्लियर करने के लिए आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन आएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन में अगर आप इसका पीडीएफ में अच्छे से नहीं बता दिया गया कि मतलब किस टाइप का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा, कौन से हिसाब से आएगा। जब इसका ऑफिशियल भी ऑब्जेक्ट मतलब कौन सा टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आ जाएगा तो मैं अलग से वीडियो बना के आपको जरूर बता दूंगा। और इधर आपको ये बता दिया गया है कि नेगेटिव मार्क आपको जरूर देखने के लिए मिलेगा। नेगेटिव मार्क को आपको अच्छे से ध्यान में रखना होगा, क्योंकि नेगेटिव मार्क के ज़्यादातर कैंडिडेट का फेल हो जाते हैं, मतलब उसका कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, नहीं तो मार्क कम जाता है। इसलिए आपको नेगेटिव मार्क को ध्यान से रखना होगा। इस वीडियो में मैं आज आपको पूरी जानकारी दे दिया उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन मतलब जो रख, बंदी रक्षक का जो पोस्ट निकला इसको कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, कितना पोस्ट आया, एज सैलरी सिलेबस क्या रहेगा, पूरी जानकारी दे दिया। और कुछ डाउट भी रहता है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे मैसेज भी कर सकते हो, मैं आपका जरूर रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।